स्रीदी पेंदर सिंगोटा जी में इशु अभी बचा है क्योंकि सरकार ने काफी प्रयास भी किया बाचीत भी चल रही है पियूज गोईल जी को लिक्त किया सरकार ने उनसे बात करने के लिए मगर बंद तो खतम हुआ है मगर अभी इन प्रोटेस्ट उनोंने एक्साइस टैक्स लगने से तकरीबन चौदा सो करोड की आमदनी सरकार को होने जा रही है अगर एक परतिशे कस्टम बढ़ा दिया जाए तो तकरीबन 26 करोड सरकार को मिल सकता है उसकी ड्यूटी नहीं है मगर ये एक वनरेबल सेक्टर है इसलिए हमेशा इसको एक्साइस एक्ट के बाहर रखा गया जैसे कि आप स्वेम इसकी जानकारी रखते है क्योंकि उस समय जब यूपिया के समय ये प्रस्ताव आया था तब भी विपक्ष ने भी और हम लोग उस तरव बैठे हुए ते उसको इस समझने समझ के एक सरकार कहती है कि अमीर लोगों का जैसे कि आप जानती है कि तकरीबन सतर प्रतिशत ये जो कारोबार होता है गाउं में होता है और गरीब घर और मध्यम वर्च के जो परिवार हैं वो भी सोने को एक अपना investment के रूप में भी देखते हैं और हर घर में जो है हमारे देश की संस्कृति से ये जुड़ी हुई बात है तो केवल अमीर लोगों की बात है तो जो diamond cutting है हीरे को तराशने पे आज के दिन excise duty नहीं है बहुत से कारिकर गुजरात में वो आप जानते हैं कि हीरे को तराशने पे आप duty लगाने की बात excise tax लगाने की बात नहीं आई है मगर सोने पे लगाने की बात आई है मैं समझता हूं कि बहुत सी विवारिकता है एक्साइज टैक्स लगाने पे बहुत सी विवारिकता हैं जैसे उधारन के तौर पे जिस प्रकार से पुराने जेवर को बदलने पे 12.5 प्रतिशत टैक्स लगाना का बात आई या पुराना कौन सी पीडी में खरीदा गया किस परिवार में और चोटे से अगर आपको रिपे का हिसाब कारिगर को रखना होगा नहीं तो उस पे एक्साइज एक्साइज एक्ट के माद्यम से जेल और पूरी तरह इंस्पेक्टर राज थोपने की बाते ये आ रही हैं तो मेरा सदर आपके माद्यम से सरकार से पुने ये निवेदन है ये बड़ा आंदोलन हुआता जं कि इस प्रकार का कोई समाधान निकाले कि इंस्पेक्टी राज की तलवार इन स्वनकार और कारिगर भाईयों पर ना लटकी रहे ऐसा आगर आपके माद्यम से मैं सरकार से करता